संक्रामग बिमारियों के कारण कॉरोना वाइरस से एहले भी विश्रु में अनेक महामारी आई जिनमें हैजा, प्लेग, चेचक और इंफ्लुएंजा प्रमुख हैं क्या आपको पता है, कॉरोना वाइरस शरीर की शक्तिशाली प्रतिरक्षा कोशिकाएं या इम्म्यून सेल्स जो बाहर से आए बेक्टेरिया और वाइरस को नश्ट करती हैं, उनको नश्ट करता है, जिसके बाद कमजोर प्रतिरक्षा या इम्म्यूनिटी के कारण अन्मे मौ एंटोनाइन का प्लेक, रोमन सामराज्य में 165 ईसवी और उसके अगले कुछ दशकों तक चलने वाली एक विनाशकारी महामारी थी, जिसने 50 लाग से भी जादा लोगों को अपना शिकार बनाया। रोमन चेके सक गेलेने ने इसका बड़ा कारण चेचक या स्मॉल पॉक्स को बताया और ये महामारी पार्थियां से युद्ध करके लोटे रोमन सैनिकों के साथ आई मानी गई। इस प्लेक के बाद वहाँ इसाई धर्म तेजी से लोक पिलिय हुआ। 1855 में फैली तीसरी प्लेग महामारी ने दुनिया भर में करीब सवा करोड लोगों की जान ली। जस्टीनियन और ब्लैक डेथ प्लेग के बाद विरोक में फैलने वाली ये तीसरी बड़ी ब्यगोनिक प्लेग महामारी थी। ये चीन के युन्नान प्रांस से फैलना शुरू हुआ और जल्द ही भारत और बाकी देशों में पहुँचा। भारत में इससे सबसे अधिक एक करोड लोगों की मिर्टी हुई जिसके कारण अंग्रेजों को उस समय बहुत विरोध का सामना करना पड़ा था। 1981 में पहचाने जाने के बाद HIV AIDS से अब तक 3.5 करोड लोगों की मिर्टी हुई है और लगबग इतने ही लोग अभी HIV संक्रमित हैं जिसमें जादत है लोग अफरीकी देशों के हैं। इसकी शुरुआत अफरीकी देश कांगो से हुई और 2005 से 2012 के दौरान इसका प्रभाव सबसे अधिक था। HIV वाइरस संक्रमित व्यक्ती की प्रतिरोधक शमता को पूरी तरह नस्ट कर देता है जिससे व्यक्ती सामानने बिमारियों से भी लड़ने के काबिल नहीं रहता। इसका अभी कोई टीका या वैक्सिन तो नहीं बन पाया है पर बढ़ती जागरुकता और नए उपचार के विकास से इसकी रोकथाम में बहुत मदद मिलिये। जस्टीनियन का प्लेक ब्यबोनिक प्लेक का प्रकोग था जिसने बिजान्टिन सामराज और मेडिटेरनियन या भूमद्य सागर के छेत्र को अपनी चपेट में लिया था। इसके एक साल के आतंक में तीन करोड से अधिक लोगों के मिर्थी हुई और वहां की लगबग एक चौथाई अबादी कम हो गई। पर इसके श्रोत्त के बारे में ज़्यादा जानकारी मौजूद नहीं है। Spanish Flu के जानलेवा Influenza Virus ने साल 1918 में पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया था। जब प्रथम विश्व युद्ध के तंग और भीडबाड वाले ट्रेनिंग कैंपों में प्रदूशित वातावरंण से फैली ये बिमारी, युद्ध के बाद अपने अपने देश लोटे सैनिकों के साथ पूरे विश्व में फैल गई। प्रथम विश्व युद्ध में जितने लोग मारे गए थे, इस महामारी ने उससे दो गुना लोगों को लील लिया और लगबग पांच करोर लोगों ने अपनी जान कवाई, जिसमें से ज़्यादा तर स्वस्थ युवक थे। अमेरिकी प्लेग एशियाई और यूरोपिय रोगों का एक समू है, जिसे यूरोपिय देशों के खोच करता अमेरिकी महादूईब में उपनिवेशवाद के साथ लेकर आये, और जिसने वहां के मूल निवासियों की 90 प्रतीशत आबादी को समाप्त कर दिया। इसमें सबसे बड़ी बिमारी थी चेचक और अन्मे बिमारियों में खसरा, एजा, मलेरिया, प्लेग, काली खांसी और टाइफस शामिल थी। इनका और एच्टेक सब्वेताओं के पतन का कारण ये प्लेग करीब साड़े 5 करोड लोगों की मिर्ट्यू का कारण बना। एशिया से फैलना शुरू हुई ये बिमारी जहाजों के साथ यूरोप पहुंची और इसने 20 करोड लोगों को अपनी चपेट में लिया। चूमों से फैलता हुआ ये प्लेग कीडों के माध्यम से मनुष्य में संकर्मित होता था। इस महामारी ने यूरोप का इतिहास बदल दिया जब मजदूरों की कमी होने के कारण पश्यमी यूरोपिय देशों में सामान्त वादी विवस्ता चर्मडा गई और कृष्य दास्ता समाप्त हुई। इन जैसी अनेको महामारियों और विवत्तियों ने मानत्ता को तबाह करने का काम किया है जिससे कभी इतिहास का रुख बदला तो कभी सब्वेथाओं का अंध हुआ। दोस्तो कोरोना वाइरस और अन्य महामारियों के बारे में अपनी राये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे जादा से जादा शेयर करिए और लोगों तक पहुँचाईए।